वाहिगुरु जी का खाल सा वाहिगुरु जी की फते एस एपीसोड वी चसी जाना गे लहौर दे एहद नामा बारे अते 11 मार्च 1860 दे एहद नामा बारे अंग्रेजा ने जलंदर दुआब दे लाके उते कपजा कर लेया लड़ाई दे खर्चे दी कुछ रकम बदले अंग्रेजा ने सिंध अते ब्यास द्रयामा दे विच कारला सारा पहाडी लाका ले लेया जो के गुलाब सिंग नु देना सी जिसनु के महराजा दलीप सिंग न जा उस विले अंग्रेजा ने पंजा लाक रुपईया लेना किता सिख फौजां कटा आके अठ आठ सो दी नफरी दियां पच्ची पल्टना अते बारा हजार कोड चड़े कर दिती जाएगी जंग विच वर्तियां गईयां सारियां तोपां अंग्रेजा दे हवाले कर दित पंजाब नू होर ज्यादा मजबूती नाल काबू करन ली तीसरे दिन ग्यारा मार्च नू एक होर एहद नामा लहौर दरबार दे सिर मड़या गया इस विच लिख लिखया गया काफी गिंटी विच अंग्रेजी फौज एक साल ली लहौर विच रखी जाएगी जिस दा ल अंग्रेजी सरकार लहौर दे इलाके दे जगीरदाराँ दे योग हका नू परवान करेगी आते सरकार अंग्रेजी नू खुल होएगी के सिखां दे लेगे इलाके दे किलेया विच पई सरकारी जायदाद दा योग मुल दे के रखलवे महराजे तो बिना जो केवल सड़ सत वर्यां दा बेबस बच्चा सी इना एहद नामे आउते सत सरदारां दे दस्खत सन इना विच्चो पहला पाई राम सिंग अगने जानाल गंड तुप करन विच राजा गुलाब सिंग दा एजेंट रहा सी अगले दो गदार मिसर लाल सिंग ते मिसर तेज सिंग सन सरकार अंग्रेजी ने इना दोहा देश्तरों यानो पंजाब राज दे सब तो वड़े मुखी परवान करके राज काज दे बहुत सारे अख्तियार इना नो दे दिते बाकी चौँ दस खतियानो इना दे नाल प्रते निद होन दा दिखावा करन ली रलाल गया गया सी वाहिगुरुजी का खालसा वाहिगुरुजी की फतेख